Hey guys, welcome to the study with Mayank. मैं हूं आपका मयंक और आज ला रहा हूं मैं आपके लिए NCERT geography class 7 के एमसीक्यू। आज इसी क्रम में यहां पर आपका चैप्टर नंबर 6 है। यहां पर हम प्राकृतिक वनस्पति एवं वन्य जीवन इससे संबंधित प्रश्नों को देखेंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज का वीडियो, देखते हैं मैं क्या-क्या डिस्कस करना है यहाँ पर। आज का पहला प्रश्न है, नीचे दिए गए कथन एवं कारणों पर विचार कीजिए। कथन आपका दिया गया है, चढ़ाई पर ऊपर जाने पर स्थलाकृति एवं प्राकृतिक वनस्पति के बदलते रूप देखने को मिलते हैं। कारण बताया गया है, ऊंचाई में परिवर्तन के साथ जलवायु में परिवर्तन होता है तथा इसके कारण प्राकृतिक वनस्पति में भी बदलाव आता है। देखिए, जब भी आप कहीं पहाड़ी इलाकों पर जाएं तो आप देखेंगे जैसे जैसे आप ऊंचाई पर चढ़ते जाएंगे प्राकृतिक वनस्पति और जो स्थलाकृति हैं इनमें आपको भिन्नता देखने को मिलेगी। इसका सबसे बड़ा रीजन ये है कि यहाँ पर जलवायु जो परिवर्तन है इसकी वजह से आपको प्राकृतिक वनस्पतियों में भिन्नता देखने को मिलती है। जैसे जैसे ऊंचाई पर बढ़ते जाते हैं टेम्परेचर आपका लो होता जाता है, कम होता जाता है, तो उसी अनुरूप देखेंगे जो पेड़ पौधे होते हैं वो भी यहाँ पर भिन्न भिन्न होते जाते हैं। तो यहाँ पर आपका कथन और कारण दोनों ही सही हैं। तो यहाँ पर आंसर है आपका ए, यानी ए और आर दोनों सही हैं और आर ए का सही स्पष्टीकरण है। दूसरा प्रश्न है अब आपका, वनस्पतियों की वृद्धि के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। पूछा गया है यहाँ पर कौन सा कथन आपका सत्य है। पहला है, वनस्पति की वृद्धि तापमान एवं नमी पर निर्भर करती है। सेकंड, यह ढाल एवं मिट्टी की परत की मोटाई जैसे कारकों पर भी निर्भर करती है। देखिए, वनस्पति की जो वृद्धि है वो वास्तव में आप देखेंगे इस पर टेम्परेचर का भी प्रभाव पड़ता है, जो आपका मॉइस्चर है, नमी है, इसका भी प्रभाव पड़ता है। इसके अलावा कहाँ पर उग रही है, मान लीजिए ढाल कौन सा है, पर्वतीय इलाका है, मैदानी इलाका है, मिट्टी कैसी है वहाँ की, ये सभी चीज़ें जो होती हैं वनस्पतियों की वृद्धि में कहीं ना कहीं मेन कारक होती हैं। तो यहाँ पर आपके दोनों ही ऑप्शन आपके सही हैं। तो यहाँ पर आपका आंसर होगा सी, एक और दो दोनों। तीसरा प्रश्न है अब आपका, प्राकृतिक वनस्पतियों की मुख्य श्रेणियों के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। यहाँ पर पूछा गया है कौन सा कथन असत्य है, यानी गलत कौन सा है आपको बताना है। पहला है वन, जो वृक्षों के लिए उपयुक्त तापमान एवं परिपूर्ण वर्षा वाले क्षेत्रों में उगते हैं। फिर आपका घास स्थल का बताया गया है, केवल शुष्क क्षेत्रों में पैदा होते हैं। कांटेदार झाड़ियां जो मध्यम वर्षा वाले क्षेत्र में विकसित होते हैं। देखिए, बात करें वनों की, तो वनों के लिए जो वृक्ष हैं, यानी जो वृक्षों के लिए उपयुक्त तापमान और परिपूर्ण वर्षा वाला क्षेत्र होते हैं, तो उनमें आपके वन जो है उगते हैं। और वन जो है दो तरह के हो सकते हैं, आपके सघन वन हो सकते हैं, यानी सघन का मतलब आप समझ रहे होंगे जिनके वृक्ष अत्यंत पास होते हैं, और वहीं दूसरे वन होते हैं खुले वन, यानी जिनके वृक्ष जो होते हैं दूर दूर होते हैं। तो वन जो है दो तरह के हो सकते हैं, सघन या फिर खुले। इनके बारे में अभी हम आगे देखेंगे। वहीं घास स्थलों की बात करें तो घास स्थल आपके वहीं उगते हैं जहां पर मध्यम वर्षा होती है। यहाँ पर आपका सेकंड वाला जो कथन दिया हुआ है गलत है। घास स्थल प्राय जो है मध्यम वर्षा वाले क्षेत्रों में ये उगते हैं।
तो यहाँ पर आपका सेकंड वाला गलत हो जाएगा। कांटेदार झाड़ियाँ, आप लोग जानते हैं कांटेदार झाड़ियाँ वहीं होती हैं जहाँ पर शुष्क क्षेत्र होता है, वहाँ पर नमी की कमी होती है, तो वहाँ की जो पत्तियाँ होती हैं अपने आप को वाष्पोत्सर्जन से बचाने के लिए क्या करती हैं, अपनी पत्तियों को कांटों में तब्दील कर लेती हैं ताकि उनसे पानी का जो वाष्पोत्सर्जन है वो कम से कम हो पाए और वो अपने आप को सर्वाइव कर पाए। तो कांटेदार झाड़ियाँ कहाँ उगती हैं? शुष्क क्षेत्रों में उगती हैं। तो यहाँ पर आपका तीसरा वाला भी गलत हो जाएगा, केवल पहला वाला सही है। पूछा गया है कौन सा कथन आपका असत्य है, केवल दो और तीन कथन असत्य है, तो आंसर है तीसरे का बी। चौथा प्रश्न है अब आपका, उष्णकटिबंधीय सदाबहार वनों की विशेषताओं के संदर्भ में नीचे दिए गए कथनों पर विचार कीजिए। पूछा गया है कि यहाँ पर उपरोक्त में से कौन सी विशेषताएँ या विशेषता सही नहीं है, कोई एक गलत होगी वो आपको आइडेंटिफाई करनी है। पहला है, ये वन भूमध्य रेखा एवं उष्णकटिबंध के पास पाए जाते हैं। सेकंड, इन वनों के क्षेत्र गर्म होते हैं एवं पूरे वर्ष यहाँ अत्यधिक वर्षा होती है। अगला है, इन वनों में दिन के समय भी सूर्य का प्रकाश वन के अंदर तक नहीं पहुँच पाता है। चौथा है, इन वनों के वृक्ष शुष्क मौसम में अपनी पत्तियाँ झाड़ देते हैं। देखिए, बात करें आपके उष्णकटिबंधीय सदाबहार वनों की, तो ये वन प्राय आपके भूमध्य रेखा और जो उष्णकटिबंध है इसके आसपास पाए जाते हैं। तो यहाँ पर आपका पहला वाला कथन बिल्कुल सही है। वहीं आपका जो सेकंड कथन है वो बोला गया है कि इसमें इन वनों के क्षेत्र गर्म होते हैं और पूरे वर्ष यहाँ अत्यधिक वर्षा होती है। क्योंकि भूमध्य रेखा पर आप ये जानते हैं सूर्य की किरणें यहाँ पर लंबवत पड़ती हैं और इस वजह से यहाँ पर अच्छा खासा वाष्पन होता है और यहाँ पर क्या होता है, प्राय अच्छी खासी वर्षा होती है, साल भर यहाँ पर नमी बनी रहती है। तो इस वजह से आप ये देखेंगे कि ये क्षेत्र गर्म होते हैं, यहाँ पे वर्षा भी ज़्यादा होती है, इसलिए वन जो है लगातार यहाँ पर ये ग्रो करते रहते हैं, इसलिए इन्हें सदाबहार वन भी कहते हैं। तो यहाँ पर आपका सेकंड वाला कथन भी सही है। तीसरा है, देखिए ये वन जो है इतने ज़्यादा घने होते हैं, इतने घने होते हैं कि इनके जो वृक्षों के झुरमुट हैं उनको पार करके प्रकाश भी इनके धरातल तक नहीं पहुँच पाता है। तो यहाँ पर आपका तीसरा वाला कथन भी यहाँ पर बिल्कुल सही है। यानी काफ़ी घने वृक्षों की जो मोटी मोटी जो पत्ते होते हैं, वितान होते हैं, इनकी वजह से दिन के समय भी इनके अंदर जो है सूर्य का प्रकाश प्रवेश नहीं कर पाता है। वहीं अगर बात की जाए इन वनों की, चूंकि मैंने आपको यहाँ पर आपको सेकंड स्टेटमेंट में बताया है कि यहाँ ये क्षेत्र गर्म होते हैं, पूरे वर्ष यहाँ पे वर्षा होती है, तो वर्षा की नमी की वजह से ये इनके जो वृक्ष हैं ये अपनी पत्तियाँ गिराते नहीं हैं। ये वृक्ष सदा जो है हरे भरे बने रहते हैं, सदा उनमें नमी रहती है, इसलिए वो हमेशा हरे भरे बने रहते हैं और वो अपनी पत्तियाँ नहीं गिराते हैं। तो यहाँ पर आपका चौथा वाला जो कथन है वो गलत हो जाएगा। तो यहाँ पर पूछा गया है कौन सा सही नहीं है, केवल चौथा वाला सही नहीं है, तो आंसर है आपका डी, केवल चार। पांचवा प्रश्न है अब आपका, निम्न में से किस देश में उष्णकटिबंधीय सदाबहार वन पृथ्वी के फेफड़े की तरह प्रतीत होते हैं? कनाडा में, रूस में, ब्राजील में, भारत में। देखिए ब्राजील में आप लोग जानते ही हैं अमेजन नदी की जो द्रोणी है ये सबसे ज़्यादा सघन कह सकते हैं सदाबहार वनों के लिए फेमस है। और जो कहा जाए आपके पृथ्वी के लंग्स के रूप में कई बार पूछा जाता है, पृथ्वी के लंग्स या पृथ्वी के फेफड़े किन्हें कहते हैं, तो अमेजन के जो वर्षा वन है उनको पृथ्वी के फेफड़े भी कहते हैं। तो अमेजन के जो वर्षा वन है वो अधिकांश ब्राजील में, ब्राजील में पड़ते हैं। तो उष्णकटिबंधीय सदाबहार वन पृथ्वी के फेफड़े की तरह जो प्रतीत होते हैं वो आपके ब्राजील देश में पड़ते हैं। तो यहाँ पर आपका सही आंसर है पांचवें का सी वाला। छठवां प्रश्न है अब आपका, विश्व का सबसे बड़ा सांप एनाकोंडा कौन से प्रकार के वनों में पाया जाता है? शीतोष्ण सदाबहार वनों में, उष्णकटिबंधीय वर्षा वन में, शंकुधारी वन में और उष्णकटिबंधीय पर्णपाती वन में। ठीक है, विश्व का सबसे बड़ा सांप एनाकोंडा जो है आपका उष्णकटिबंधीय वर्षा वन में पाया जाता है। तो यहाँ पर सही आंसर होगा छठवें का बी वाला, यानी उष्णकटिबंधीय वर्षा वन। सातवां प्रश्न है अब आपका, उष्णकटिबंधीय पर्णपाती वनों के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। पूछा गया है कौन सा कथन यहाँ पर असत्य है, गलत कौन सा है। पहला है उष्णकटिबंधीय पर्णपाती वन मानसूनी वन होते हैं। सेकंड, जल संरक्षित रखने के लिए शुष्क मौसम में यहाँ के वृक्ष पत्तियां झाड़ देते हैं। अगला है, इन प्रदेशों में आमतौर पर पाए जाने वाले जानवर कौन-कौन से हैं? बाघ, शेर, हाथी, गोल्डन लंगूर एवं बंदर आदि हैं। देखिए, पर्णपाती से आपको समझ में आ रहा होगा पत्ते गिराने वाले। तो जो पर्णपाती वन होते हैं इनको मानसूनी वन भी कहा जाता है और इस तरह के वन आपके इंडिया में, उत्तरी ऑस्ट्रेलिया में, इसके अलावा मध्य अमेरिका में ये वन पाए जाते हैं। तो यहाँ पर आपका पहला वाला कथन आपका बिल्कुल सही है। यहाँ पर आप देखेंगे कि इन क्षेत्रों में मौसमी परिवर्तन होता रहता है। इस वजह से क्या होता है, शुष्क मौसम में यहाँ के वृक्ष जो होते हैं वो अपनी पत्तियां गिरा देते हैं। उनको गिराने का रीजन ये होता है, पत्तियां अगर गिर जाएंगी तो वाष्पन नहीं होगा, और वाष्पन नहीं होगा तो क्या होगा, पौधे के भीतर पानी मौजूद रहेगा और पौधा जो है सूखेगा नहीं। तो अपने आप को सर्वाइव रखने के लिए ये वृक्ष क्या करते हैं, शुष्क मौसम में अपनी पत्तियां जो होती हैं वो गिरा देते हैं। तो यहाँ पर आपका सेकंड वाला कथन आपका बिल्कुल सही है। यहाँ पर आप देखेंगे कि इस प्रकार के जो भी वन या जंगल हैं इनमें कौन-कौन से जानवर देखने को मिलेंगे, बाघ, शेर, हाथी, गोल्डन लंगूर और बंदर इनमें देखने को मिलेंगे। देखिए यहाँ पर आपके सभी कथन सत्य हैं। पूछा गया है कौन सा कथन असत्य है, तो इनमें से कोई नहीं, यानी इनमें से कोई भी कथन गलत नहीं है। तो सातवें का आंसर है डी। आठवां प्रश्न है अब आपका, नीचे दिए कथनों को ध्यानपूर्वक पढ़िए। उपरोक्त कथन किस प्रकार के वनों की विशेषताओं को बताते हैं? शीतोष्ण पर्णपाती वन, उष्णकटिबंधीय पर्णपाती वनों की विशेषता बताते हैं, शीतोष्ण सदाबहार वन या भूमध्य सागरीय वनस्पति। तो स्टेटमेंट हम पढ़ते हैं वन बाई वन। ये वन मध्य अक्षांश के तटीय प्रदेशों में स्थित हैं। ये वन सामान्यतः महाद्वीपों के पूर्वी किनारों पर पाए जाते हैं। इन वनों में दृढ़ एवं मुलायम दोनों प्रकार के पेड़ पाए जाते हैं। देखिए ये जो बात हो रही है आपकी, ये हो रही है शीतोष्ण पर्णपाती वनों की बात हो रही है। शीतोष्ण सदाबहार वन जो होते हैं ये मध्य अक्षांश के जो तटीय प्रदेश होते हैं उनमें पाए जाते हैं। तो यहाँ पर आपका पहला वाला जो स्टेटमेंट है वो बिल्कुल मैच कर रहा है इससे। दूसरी बात यह है कि ये अक्सर देखेंगे ये वन सामान्यतः जो है, जो भी महाद्वीप है उसके पूर्वी किनारों पर ये पाए जाते हैं। तो यहाँ पर आपका ये भी इस, इससे मैच कर रहा है इसकी विशेषताओं से।
इसके अलावा यहाँ पर जो भी इनमें वृक्ष होते हैं तो इनमें वृक्ष ऐसे वृक्ष होते हैं जिनकी लकड़ी वगैरह जो होती है वो मजबूत भी होती है और मुलायम भी होती है। तो दोनों तरह के यहाँ पे वृक्ष पाए जाते हैं। इस तरह के वन जो है आपके दक्षिण पूर्व अमेरिका में, दक्षिण चीन में, दक्षिण पूर्वी ब्राजील में इस तरह के वन आपको देखने को मिल जाएंगे। तो ये विशेषताएं जो हैं ये शीतोष्ण पर्णपाती वनों की विशेषताएं हैं। तो यहाँ पर आपका सही आंसर है आठवें का ए। नौवां प्रश्न है अब आपका, शीतोष्ण पर्णपाती वनों के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। पूछा गया है कौन सा कथन यहाँ पर सत्य है। पहला है, निम्न अक्षांश की ओर बढ़ने पर अधिक शीतोष्ण पर्णपाती वन मिलते हैं। सेकंड है, इस प्रकार के वन अधिकांशतः महाद्वीपों के पूर्वी एवं उत्तर पूर्वी तटीय भागों में पाए जाते हैं। तीसरा है, इस प्रकार के वनों के वृक्ष अपनी पत्तियां शुष्क मौसम में झाड़ देते हैं। देखिए ध्यान देना, शीतोष्ण कटिबंध कहां पर होगा? शीतोष्ण कटिबंध ऑब्वियसली बात है कि जो ऊपर के अक्षांश में बढ़ेंगे, हम ऊपरी अक्षांशों में बढ़ते जाएंगे ऐसे करके, यानी साठ से लेकर नब्बे के बीच वाले जो उत्तरी और दक्षिणी गोलार्ध में जो अक्षांश हैं उनके बीच में पड़ता होगा। तो ऑब्वियसली बात है ये उच्च अक्षांश है, निम्न नहीं है। तो यहाँ पर आप पहली बात ये ध्यान रखें कि ये जो वन है आपके ये उच्च अक्षांशों में मिलते हैं, ना कि निम्न अक्षांशों में। यानी उच्च अक्षांश की ओर जैसे बढ़ते जाएंगे आप तो आपको अधिक शीतोष्ण पर्णपाती वन देखने को मिलते जाएंगे। तो यहाँ पर आपका पहला स्टेटमेंट गलत हो जाएगा क्योंकि यहाँ पर निम्न लगा हुआ है। अब देखिए ये वन जो है आपके खास करके मैं बता दे रहा हूँ, उत्तर पूर्वी अमेरिका में, न्यूजीलैंड में, चीन में, चिली में, पश्चिमी यूरोप के तटीय प्रदेशों में इस तरह के वन पाए जाते हैं। और ये वन अधिकांशतः आप देखेंगे महाद्वीपों के पूर्वी और उत्तर पूर्वी तटीय भागों में ये वन पाए जाते हैं। तो यहाँ पर आपका सेकंड वाला कथन भी यहाँ पर सही है। और सेम इनका वही है जैसा उष्णकटिबंधीय पर्णपाती वनों के साथ था कि ये शुष्क मौसम में अपनी पत्तियां गिरा देते थे, तो वही ये भी करते हैं, अपने आप को जिंदा रखने के लिए, अपने आप को सर्वाइव करने के लिए ये भी शुष्क मौसम में अपनी पत्तियों को गिरा देते हैं। तो इस प्रकार के वनों के वृक्ष अपनी पत्तियां शुष्क मौसम में झाड़ देते हैं। तो यहाँ पर आपका तीसरा वाला भी सही है। पूछा गया है कौन सा कथन आपका सत्य है, तो यहाँ पर आपका बी वाला सत्य है, केवल दो और तीन। दसवां प्रश्न है अब आपका, निम्न में से किस प्रकार के वन प्रदेश को विश्व का फलोद्यान कहते हैं? उष्णकटिबंधीय सदाबहार वन, शीतोष्ण पर्णपाती वन, शीतोष्ण सदाबहार वन या भूमध्य सागरीय वन। देखिए भूमध्य सागरीय जो वन होते हैं, भूमध्य सागरीय जो प्रदेश होता है, तो यहाँ पर फलों की कृषि बहुत ज़्यादा होती है, तो इसलिए इसको विश्व का फलोद्यान भी कहते हैं। तो ये आपके भूमध्य सागरीय वन है और इन क्षेत्रों में आप देखेंगे आमतौर पर संतरा है, अंजीर है, जैतून है, अंगूर या फिर सिट्रस वाले जो फल हैं ये पैदा किए जाते हैं। तो इस वजह से इनको विश्व का फलोद्यान भी कहा जाता है। तो यहाँ पर आपका सही आंसर है टेन का डी वाला। ग्यारहवां प्रश्न है अब आपका, महाद्वीपों के किस भाग में भूमध्य सागरीय वनस्पति पाई जाती है? यह आपको बताना है कि महाद्वीपों के कौन से भाग में भूमध्य सागरीय वनस्पति की प्रधानता होती है।
पश्चिमी भाग, पूर्वी भाग, दक्षिण पश्चिम भाग या उत्तरी भाग। देखिए, महाद्वीपों के पश्चिमी और दक्षिण पश्चिम भाग में आप देखेंगे ये भूमध्य सागरीय वनस्पतियां पाई जाती हैं और यह अधिकतर यूरोप में, अफ्रीका में, एशिया के भूमध्य सागर वाले जो प्रदेश हैं उनके समीप जो प्रदेश हैं वहां पर पाई जाती है। इसके अलावा जो भूमध्य सागर से दूर कुछ प्रदेश हैं, जैसे संयुक्त राज्य अमेरिका का जो कैलिफोर्निया है, साउथ जो दक्षिण पश्चिमी अफ्रीका का जो हिस्सा है, दक्षिण पश्चिमी दक्षिण अमेरिका का जो हिस्सा है, तो उन जगहों पर भी इस तरह के जो वन है, भूमध्य सागरीय जलवायु वाले वन है, ये पाए जाते हैं और वहां पर भी अच्छी खासी फलों की खेती की जाती है। तो यहाँ पर आपका सही आंसर आपका होगा ग्यारह में का ए, एक और तीन। देखिए यहाँ पर ध्यान देना, यहाँ पर जो प्राकृतिक वनस्पति है वो लोगों ने हटा दी है और प्राकृतिक वनस्पति हट जाने की वजह से क्या है कि यहाँ पर वन्य जीवन भी कम है, क्योंकि लोगों ने ऑब्वियसली बात है अपने अपने बागान वगैरह यहाँ पर स्थापित कर लिए हैं। तो यहाँ पर वन्य जीवन हमें बहुत कम देखने को मिलता है, यानी वन्य जीव यहाँ पर ना के बराबर देखने को मिलेंगे इन क्षेत्रों में। तो यहाँ पर सही आंसर है ग्यारह, ग्यारह, ग्यारह में का ए। बारहवां प्रश्न है आपका, नीचे दिए गए कथन एवं कारणों पर विचार कीजिए। कथन में बोला गया है भूमध्य सागरीय प्रदेशों में गर्म शुष्क ग्रीष्म एवं वर्षा वाली मृद शीत ऋतुएं होती हैं। कारण बताया गया है भूमध्य सागरीय वृक्ष शुष्क ग्रीष्म ऋतु में स्वयं को ढाल लेते हैं, उनकी मोटी छाल एवं पत्तियां वाष्पोत्सर्जन को रोकती हैं। देखिए कथन भी अपनी जगह सही है यहाँ पर और कारण भी अपनी जगह सही है, लेकिन कथन और कारण का कोई मेल नहीं है, कोई मैच नहीं हो रहा है, यानी कथन की सही व्याख्या कारण नहीं कर रहा है। कथन में बोला गया है कि जो भूमध्य सागरीय प्रदेश हैं इनमें गर्म शुष्क ग्रीष्म और वर्षा वाली मृद शीत ऋतुएं होती हैं, ये बात बिल्कुल सही है। लेकिन यहाँ पर चूंकि इसका कारण जो पूछा गया था वो जलवायु से संबंधित कारण पूछा गया था, वो कारण तो यहाँ बताया नहीं गया है। यहाँ पर ये बताया गया है कि यहाँ के जो वृक्ष हैं वो शुष्क ग्रीष्म ऋतु में क्या करते हैं, स्वयं को ढाल लेते हैं, उनकी मोटी छाल देखने को मिलेगी, पत्तियां उनकी वाष्पोत्सर्जन को ऐसे करके रोक देती हैं, यहाँ पर यह बताया गया है। यानी कि यहाँ पर हमें जलवायु का जो कारण चाहिए था वो यहाँ पर कारण मौजूद नहीं है। तो यहाँ पर आपका सही आंसर आपका जो होगा वो होगा बी वाला, यानी ए और आर अपनी अपनी जगह सही है, लेकिन आर ए का सही स्पष्टीकरण नहीं कर रहा है। तो आपको इस तरह के प्रश्नों को भी ध्यान में रखना है। तेरहवां प्रश्न है अब आपका, शंकुधारी वनों के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। पूछा गया है कौन सा कथन यहां पर सत्य है। पहला है शंकुधारी वन उत्तरी गोलार्ध में उच्च अक्षांशों ये 50 डिग्री से 70 डिग्री में पाए जाते हैं। सेकंड है हिमालय में ये वन प्रचुर मात्रा में पाए जाते हैं। थर्ड है आपका शंकुधारी वनों के वृक्ष छोटे, कठोर एवं पर्णपाती प्रकार के होते हैं। शंकुधारी वनों को टैगा भी कहा जाता है। देखिए उत्तरी गोलार्ध के जो उच्च, उच्च अक्षांश हैं, 50 डिग्री से लेकर 70 डिग्री के बीच में जो अक्षांश हैं, उन अक्षांशों में आपके शंकुधारी वन आपको देखने को मिलते हैं। और इन वनों को जो है प्राय टैगा भी कहा जाता है। टैगा जो है एक रशियन भाषा का शब्द है और रूसी भाषा में इसका मतलब होता है प्योर, यानी शुद्ध या फिर अनछुआ, जिसको किसी ने छुआ ना हो। तो यहाँ पर आपका पहला कथन भी सही है और चौथा वाला कथन भी यहाँ पर सही है।
और बताया गया कि भाई ये हिमालय में इस तरह के वन प्रचुर मात्रा में पाए जाते हैं। देखिए बिल्कुल बात सही है, इस तरह के जो वन है वो हिमालयी क्षेत्र में प्रचुर मात्रा में आपको देखने को मिलेंगे। बोला गया कि शंकुधारी वनों के वृक्ष जो होते हैं छोटे होते हैं, कठोर होते हैं एवं पर्णपाती प्रकार के होते हैं। देखिए यहाँ पर ये जो इनके वृक्ष होते हैं ये छोटे नहीं होते हैं बल्कि काफ़ी लंबे होते हैं, काफ़ी लंबे वृक्ष हमें देखने को मिलते हैं। इसके अलावा कठोर नहीं होते हैं ये वृक्ष, ये जो है वृक्ष नरम काष्ठ वाले होते हैं, यानी नरम लकड़ी वाले होते हैं, सदाबहार टाइप के वृक्ष होते हैं, यानी पर्णपाती टाइप के वृक्ष नहीं होते हैं बल्कि कैसे हैं, सदाबहार टाइप के वृक्ष होते हैं। और इनके वृक्षों का उपयोग खास करके कागज की लुगदी बनती है वो बनाने के लिए किया जाता है। तो यहाँ पर आपका तीसरा वाला कथन गलत हो जाएगा। यहाँ पर केवल एक, दो और चार कथन सही है, तो आंसर होगा आपका तेरह में का सी। चौदहवां प्रश्न है अब आपका, वन प्रदेशों एवं उनके वृक्षों के संबंध में सूची एक को सूची दो से सुमिलित कीजिए। सूची एक में एक तरफ वृक्ष लिखे हुए हैं, सूची दो में वन प्रदेश लिखे हुए हैं, यानी आपको ये मिलान करना है कौन सा वृक्ष किस वन प्रदेश से बिलोंग करता है। चीड़ और देवदार, देखिए चीड़ और देवदार जो है ये शंकुधारी वनों के वृक्ष हैं, ये आपके शंकुधारी वनों के वृक्ष हैं। वहीं इसके बाद जो नंबर आता है आपका, ये दूसरा नंबर आपका जो आता है एस और बीच। एस और बीच जो है ये आपके शीतोष्ण पर्णपाती वनों के वृक्ष हैं। इसके अलावा इसमें एक वृक्ष और आ जाता है, बांज का वृक्ष, वो भी मैं लिख के बता दे रहा हूं। बांज नामक पेड़ होता है, वो उसका भी वृक्ष शीतोष्ण पर्णपाती वनों में शामिल है। इसके बाद आगे बढ़ते हैं, सागवान और साल। देखिए सागवान और साल जो हैं ये आपके उष्ण, जो आपकी उष्णकटिबंधीय पर्णपाती वन है इनके वृक्ष हैं। इसके अलावा यहाँ पर आप ये देखेंगे इनमें नीम और शीशम भी आ जाता है, यानी आपका एक नीम का पेड़ आ जाता है और दूसरा आपका शीशम का पेड़ भी इसमें आ जाता है। किसमें? उष्णकटिबंधीय पर्णपाती वनों वाले वृक्ष में। इसके अलावा अगला वाला जो आपका आ जाता है ये आपका आ जाता है आबनूस। आबनूस यहाँ पर एक उष्णकटिबंधीय सदाबहार वन का वृक्ष है और आबनूस वाले यानी कि उष्णकटिबंधीय सदाबहार वनों में आप देखेंगे रोजवुड आ जाता है आपका, लिख दे रहा हूं मैं यहाँ पर, रोजवुड आ जाता है। और महोगनी नाम का जो पौधा पेड़ है, पौधा मैं बोल रहा हूं, महोगनी नाम का एक पेड़ है वो भी इसमें शामिल है। तो आपको ध्यान रखना है कि कौन सा किसमें आ रहा है। तो यहां पर आपका सही आंसर होगा आपका डी वाला, यानी ए का चौथा, बी का तीसरा, सी का दूसरा और डी का पहला। पंद्रहवां प्रश्न है अब आपका, वन प्रदेशों एवं उनमें पाए जाने वाले वन्य जीवों के संबंध में सूची एक को सूची दो से सुमेलित कीजिए। सूची एक में आपके वन्य जीव लिखे हुए हैं, सूची दो में वन प्रदेश लिखे हुए हैं, यानी कि ये कहाँ से बिलोंग करते हैं, किस वन प्रदेश से बिलोंग करते हैं, ये आपको बताना है। आपके ए में बताया गया फीजेंट और मोनाल। देखिए फीजेंट और मोनाल ये दोनों पक्षी हैं, बर्ड्स हैं आपकी, ठीक है। ये आपकी जो है ये आपके शीतोष्ण पर्णपाती वन वाले क्षेत्र से बिलोंग करती हैं। अब देखिए यहाँ पर चूंकि जगह कम है तो मैं एरो नहीं लगाऊंगा, इसके आगे तीन नंबर डाल दे रहा हूं, आपको पता चल जाएगा, यानी ए का तीसरा है। फीजेंट और मोनाल जो है पक्षी हैं और ये आपके शीतोष्ण पर्णपाती वनों वाले प्रदेश से आते हैं। इसके अलावा इन प्रदेशों में हिरन, लोमड़ी और भेड़िए भी पाए जाते हैं।
जेबरा और हिरन, जेबरा और हिरन जो है आपके, ये आपके उष्णकटिबंधीय घास स्थलों के प्राणी हैं। इसके अलावा यहाँ पर आपको जिराफ भी देखने को मिलेगा इन प्रदेशों में। तो यहाँ पर आपका बी का पहला वाला है। मिंक और रजत लोमड़ी, देखिए मिंक और रजत लोमड़ी जो है आपके, ये आपके शंकुधारी वनों के जो है जानवर हैं। इसके अलावा ध्रुवी भालू भी इसमें पाया जाता है, ध्रुवी भालू भी यहाँ पर देखने को मिलता है। हाथी, गोल्डन लंगूर, हाथी और गोल्डन लंगूर जो है आपके, ये उष्णकटिबंधीय जो पर्णपाती वन है इनसे बिलोंग करते हैं। तो इसका हो जाएगा दूसरा वाला। तो यहाँ पर आप देखेंगे, देखिए यहाँ पर जो उष्णकटिबंधीय पर्णपाती वन है इसमें हाथी, गोल्डन लंगूर के अलावा बाघ, शेर और बंदर भी पाया जाता है। तो यहाँ पर आपका सही आंसर होगा पंद्रहवें का ए वाला, ए का तीसरा, बी का पहला, सी का चौथा और डी का दूसरा। सोलहवां प्रश्न है आपका, उष्णकटिबंधीय घास स्थलों के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। पूछा गया है कौन सा कथन यहाँ पर असत्य है, गलत कौन सा है। पहला है, उष्णकटिबंधीय घास स्थल सिर्फ भूमध्य रेखा के उत्तर में पाए जाते हैं। अगला है, उष्णकटिबंधीय घास आमतौर पर छोटी होती है। अगला है, अफ्रीका का सवाना घास स्थल उष्णकटिबंधीय घास स्थल का उदाहरण है। देखिए जो आपके उष्णकटिबंधीय घास स्थल होते हैं ये वन भूमध्य रेखा के किसी भी तरफ उग सकते हैं, चाहे ऊपर उग सकते हैं नॉर्थ साइड में या फिर साउथ साइड में दक्षिण की तरफ। जरूरी नहीं है कि ये सिर्फ उत्तर में ही पाए जाएं। तो यहाँ पर आपका ये सिर्फ शब्द लगा हुआ है, इसकी वजह से ये गलत हो जाएगा, यानी कि ये भूमध्य रेखा के दोनों तरफ होते हैं। दूसरी बात, यहाँ पर इनकी जो घास है, यानी कि ये जो उनकी जो घास है वो काफ़ी लंबी होती है, तीन से चार मीटर लंबी होती है। ध्यान देना, ये तीन से चार मीटर लंबी होती है, तो यहाँ पे छोटी नहीं होती है बल्कि तीन से चार मीटर ये घास लंबी होती है। तो सेकंड वाला कथन भी यहाँ पर गलत हो जाएगा। अगला है, अफ्रीका का सवाना घास स्थल उष्णकटिबंधीय घास स्थल का उदाहरण है। देखिए ये बिल्कुल सही है, जो अफ्रीका का सवाना घास स्थल है वो उष्णकटिबंधीय घास स्थल का उदाहरण है। और यहाँ के जानवरों में आपको सामान्य रूप से जेबरा, जिराफ, हिरन, तेंदुआ, ये सब जानवर आपको देखने को यहाँ पर मिलेंगे। तो यहाँ पर आपका सही आंसर है, क्योंकि यहाँ से पूछा गया है असत्य कौन सा है, तो आपका सोलहवें का ए वाला, केवल एक और दो कथन असत्य है। सत्रहवां प्रश्न है अब आपका, शीतोष्ण घास स्थलों के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। पूछा गया है कौन सा कथन यहाँ पर सत्य है, सही कौन सा है यहाँ पर। पहला है, ये घास स्थल मध्य अक्षांशीय क्षेत्रों और महाद्वीपों के भीतरी भागों में पाए जाते हैं। अगला है, यहाँ की घास आमतौर पर छोटी एवं पौष्टिक होती है। देखिए घास स्थल दो तरह के होते हैं, दो प्रकार के होते हैं, एक उष्णकटिबंधीय घास स्थल और दूसरे शीतोष्णकटिबंधीय घास स्थल। तो जो शीतोष्णकटिबंधीय घास स्थल है ये मध्य अक्षांशों में पाए जाते हैं। मध्य का मतलब क्या हो गया, तीस से साठ अंश, अंश के बीच में जो अक्षांश होते हैं मध्य अक्षांश बोले जाते हैं, तो ये उनमें पाए जाते हैं। यानी मैं लिख दे रहा हूँ, तीस अंश से साठ अंश के बीच में जो क्षेत्र पाए जाते हैं उन अक्षांशों में ये आपके घास स्थल शीतोष्ण वाले पाए जाते हैं।
तो यहाँ पर आपका पहला वाला कथन बिल्कुल सही है। यहाँ की घास अगर कंपेयर करें हम उष्णकटिबंधीय घास स्थलों से, तो यहाँ की घास छोटी होती है और पौष्टिक होती है। इसीलिए आपने देखा होगा कि इन क्षेत्रों में डेयरी उद्योग सबसे ज़्यादा फला फूला है। तो यहाँ पर आपका सेकंड वाला कथन भी यहाँ पर सही हो जाएगा। तो यहाँ पर आपके दोनों ही कथन सही हैं, तो आंसर है सी। देखिए इन प्रदेशों में आपको देखने को मिलेगा सामान्यतः जंगली भैंस, बायसन, एंटीलोप, ये सब देखने को मिलेंगे। तो यहाँ पर आपका सही आंसर है सत्रह का सी। अठारहवां प्रश्न है अब आपका, रेगिस्तान की वनस्पति के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। पूछा गया है कौन सा कथन यहाँ पर सत्य है। पहला है, उष्णकटिबंधीय रेगिस्तान महाद्वीपों के पूर्वी किनारों पर पाए जाते हैं। सेकंड है, कटीली झाड़ियां शुष्क रेगिस्तान जैसे प्रदेशों में पाई जाती हैं। देखिए मैंने कल आपको चैप्टर में बताया था, धाराओं के बारे में बताया था, महासागरीय धाराओं के बारे में, और वहां पर एक हिंट भी दी थी कि किसी भी महाद्वीप के पश्चिमी किनारे पर क्या है, हमेशा ठंडी धारा पाई जाती है। यानी कोई भी महाद्वीप हो, जैसे अपना भारत ही है, मैं यहाँ पे भारत आपका भारत का बना के दिखा दे रहा हूँ, तो इसके जो पश्चिमी किनारा है यहाँ पर, तो ये जो यहाँ पर वेव बहेगी वो ठंडी धारा बहेगी, और ठंडी धारा बहने की वजह से क्या होगा कि जो महाद्वीप होते हैं उनके पश्चिमी तरफ मरुस्थल बन जाते हैं। क्योंकि भाई जब ठंडी धारा बहेगी तो यहाँ पे बाष्पोत्सर्जन नहीं हो पाएगा, बाष्पोत्सर्जन नहीं होगा तो इस साइड में वर्षा भी नहीं हो पाएगी, तो ऑब्वियस सी बात है वहाँ पर मरुस्थल तैयार हो जाएगा। तो उष्णकटिबंधीय रेगिस्तान जो है महाद्वीपों के पूर्वी भाग में नहीं बल्कि किसमें, ये पश्चिमी भाग में पाए जाते हैं। और पाए जाने का रीजन भी मैंने बता दिया है। रीजन ये होता है कि पश्चिमी की तरफ जो होता है आपका ठंडी धाराएं बहती हैं, और ठंडी धारा बहने की वजह से यहाँ पर मरुस्थलों का निर्माण हो जाता है। तो यहाँ पर आपका पहला वाला कथन गलत हो जाएगा। और आप लोग जानते होंगे इनकी वनस्पतियों के बारे में, तो कटीली झाड़ियां शुष्क रेगिस्तान जैसे प्रदेशों में पाई जाती हैं, तो ये आपका सेकंड वाला सही है। यहाँ पर पूछा गया है कौन सा कथन सत्य है, तो यहाँ पर अठारह में का बी वाला केवल सेकंड। उन्नीसवां प्रश्न है अब आपका, ध्रुवीय प्रदेशों की वनस्पति एवं वन्य जीवों के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। पूछा गया है कौन सा कथन यहाँ पर सत्य है। पहला है, यहाँ केवल काई, लाइकेन एवं छोटी झाड़ियां पाई जाती हैं। सेक अगला है, इसी में ही है, इसे टुंड्रा प्रकार की वनस्पति कहा जाता है। अगला है इसमें, यहाँ के जानवरों के शरीर पर पतला फर एवं पतली चमड़ी होती है जो उन्हें ठंडी जलवायु में सुरक्षित रखते हैं। अगला है, यहाँ पाए जाने वाले जानवरों में सील, वालरस, कस्तूरी बैल, ध्रुवीय उल्लू, ध्रुवीय भालू और बर्फीली लोमड़ी आदि शामिल हैं। देखिए बात की जाए आपके ध्रुवीय प्रदेशों की, तो ध्रुवीय प्रदेश बहुत ज़्यादा ठंडे होते हैं और ठंडे होने की वजह से यहाँ पर बहुत ही सीमित प्राकृतिक वनस्पति मिलती है। यहाँ पर आपको केवल काई, लाइकेन और ये छोटी झाड़ियाँ वगैरह ये मिल देखने को मिलती हैं। और इस प्रकार की जो ध्रुवीय वनस्पति होती है इसको टुंड्रा प्रकार की वनस्पति भी कहा जाता है। ध्यान देना, कई बार लोग टुंड्रा और टैगा में कंफ्यूज हो जाते हैं, तो इस प्रकार की जो वनस्पति है उसको टुंड्रा वनस्पति कहा जाता है। ध्रुवीय प्रदेशों की जो वनस्पति होती है उसको टुंड्रा कहा जाता है, ये आप कहीं लिख लीजिए। तो यहाँ पर आपका पहला वाला कथन आपका बिल्कुल सही है।
देखिए यहाँ पर आप देखेंगे कि ये जो वनस्पति यहाँ पर जो उग रही है, ये वनस्पति भी बहुत अल्पकालिक ग्रीष्म ऋतु के दौरान उगती है। तीन से चार महीने के दौरान ये उगती है, साल भर नहीं उग पाती है। तीन से चार महीने जब हल्की सी बर्फ पिघलती है तब उस समय ये वनस्पतियाँ उग पाती हैं। यहाँ के जो जानवर हैं अपने आप को ठंड से बचाने के लिए, क्योंकि ध्रुवीय है प्रदेश है, ध्रुवीय प्रदेश में पूरी बर्फ जमी रहती है, तो ऑब्वियस सी बात है यहाँ के जानवरों के शरीर पर मोटा फर होगा, पतला फर नहीं होगा, बल्कि मोटा फर होगा, तभी तो वो ठंड से रक्षा कर पाएंगे अपनी। और इनकी चमड़ी भी जो है पतली नहीं होगी, बल्कि इनकी चमड़ी कैसी होगी, मोटी चमड़ी होगी। तो यहाँ पर आपका सेकंड वाला स्टेटमेंट गलत हो जाएगा। अगला है, यहाँ पाए जाने वाले जानवरों में सील, वालरस, कस्तूरी बैल, ध्रुवीय उल्लू, ध्रुवीय भालू और बर्फीली लोमड़ी आदि ये सब शामिल हैं। इस तरह की जो वनस्पतियां हैं आप देखेंगे यूरोप में, एशिया में, उत्तरी अमेरिका के ध्रुवीय प्रदेश हैं, इनमें ये वनस्पतियां यहाँ पर पाई जाती हैं। तो यहाँ पर आपसे पूछा गया है कौन सा कथन आपका सत्य है, केवल एक और तीन, तो आंसर है उन्नीसवें का सी। बीसवां प्रश्न है अब आपका यहाँ पर, नीचे दिए गए घास स्थलों पर विचार कीजिए, उपरोक्त में से कौन से उष्णकटिबंधीय घास स्थल के उदाहरण हैं? सवाना, डाउन्स, कंपोस, लानूस। देखिए यहाँ पर सवाना भी आपका क्या है, एक उष्णकटिबंधीय घास स्थल है। इसके अलावा जो आपका कंपोस है ये भी आपका एक उष्णकटिबंधीय घास स्थल है। लानोस भी आपका जो है एक उष्णकटिबंधीय घास स्थल है। सवाना जो है आपका ये पूर्वी अफ्रीका में इसका नाम है, पूर्वी अफ्रीका में इसका स्थानीय नाम सवाना है उष्णकटिबंधीय घास स्थल का, ये ध्यान देना। और जो आपका कंपोज है, कंपोज ब्राजील में बोले जाते हैं, उष्णकटिबंधीय घास स्थलों को कंपोज बोला जाता है, कहां पर? ब्राजील में बोला जाता है। लानोस जो है ये वेनेजुएला में होते हैं, नहीं वेनेजुएला में इनको लानोस नाम से जाना जाता है। वहीं आपका जो डाउन्स है ये आपके ऑस्ट्रेलिया में पाए जाते हैं और ये आपके क्या है, ये आपके शीत यानी कि ठंडे वाले जो घास स्थल हैं, शीतोष्ण घास स्थल हैं, तो ये आपके ऑस्ट्रेलिया में है और ये कैसा है, शीतोष्ण घास घास स्थल है, तो सेकंड वाला यहाँ पर नहीं होगा। तो यहाँ पर आपका सही ऑप्शन जो है आपका बीसवें का डी है, एक, तीन और चार। इक्कीसवां प्रश्न है अब आपका, शीतोष्ण घास स्थलों के नामों और उनके प्रदेशों के संबंध में सूची एक को सूची दो से सुमेलित कीजिए। देखिए आपको उष्णकटिबंधीय घास स्थलों के नाम और उनके प्रदेश ये याद होने चाहिए। अक्सर एग्जाम में कोई भी एग्जाम उठाकर देख लो, छोटे से छोटा बड़े से बड़ा, हर जगह ये प्रश्न पूछे जाते हैं। घुमा फिरा कर एक या दो साल में आपको देखने को मिलेगा, ये अक्सर पूछ लिए जाते हैं, तो आपको ये याद होने चाहिए। सबसे पहले यहाँ पर पंपास की बात कर लेते हैं। तो पंपास जो है आपके ये अर्जेंटीना में पाए जाते हैं, यानी अर्जेंटीना में जो शीतोष्ण घास स्थल है उनको पंपास बोला जाता है। अगला है प्रेरी। प्रेरी जो है आपके, इनको उत्तरी अमेरिका में प्रेरी बोला जाता है।
इसके बाद आपका अगला वाला है वेल्ड जो है, ये वेल्ड जो है ये आपके साउथ अफ्रीका में बोले जाते हैं। शीतोष्ण घास के स्थल वेल्ड के नाम से साउथ अफ्रीका में जाने जाते हैं। अब आपके स्टेपी बचे, तो स्टेपी आपके जो हैं ये आपके मिडिल ईस्ट यानी जो आपका मध्य एशिया है, तो मध्य एशिया में इस तरह के जो स्थल जो है मध्य एशिया यूरोप में, उनको स्टेपी के नाम से जाना जाता है। तो यहाँ पर आपका सही आंसर है इक्कीसवें का ई, यानी कि ए का दूसरा, बी का चौथा, सी का पहला और डी का तीसरा। अब देखिए ये प्रश्न आपके अभ्यास प्रश्नावली से हैं। काई एवं लाइकेन पाए जाते हैं रेगिस्तानी वनस्पति में, उष्णकटिबंधीय सदाबहार वन में या टुंड्रा वनस्पति में। अभी मैंने आपको बताया था कि ये आपके ध्रुवीय वनस्पति में ये पाए जाते हैं, यानी ध्रुवीय प्रदेशों की जो वनस्पति होती है उनमें ये शामिल है। तो ध्रुवीय प्रदेशों की वनस्पति को टुंड्रा वनस्पति के नाम से भी जाना जाता है। तो यहाँ बाईसवें का आंसर है सी। तेईसवां है, कांटेदार झाड़ियां मिलती हैं, कहाँ मिलती हैं? गर्म एवं आ, गर्म एवं उष्णकटिबंधीय जलवायु में, गर्म एवं शुष्क रेगिस्तानी जलवायु में या ठंडी ध्रुवीय जलवायु में। देखिए ये जो झाड़ियां होती हैं ये अक्सर गर्म और शुष्क रेगिस्तानी जलवायु में ये मिलती हैं। तो यहाँ तेईसवें का आंसर होगा बी वाला। चौबीसवां है, उष्णकटिबंधीय सदाबहार वन का एक सामान्य जानवर कौन सा है? बंदर, जिराफ, ऊंट। देखिए उष्णकटिबंधीय सदाबहार वन का एक सामान्य जानवर आपका बंदर है, क्योंकि ऊंट जो है वो रेगिस्तान का जानवर है, ऊंट यहाँ का नहीं है, ऊंट आपका रेगिस्तान का जानवर है। तो यहाँ पर आपका सही आंसर होगा आपका चौबीसवें का ए वाला। पच्चीसवां प्रश्न है आपका, शंकुधारी वन की महत्वपूर्ण वृक्ष प्रजाति है। ये शंकुधारी जो वन होते हैं इनकी महत्वपूर्ण वृक्ष प्रजाति कौन सी है? रोजवुड, चीड़, सागवान। देखिए यहां पर आपको मैंने बताया था चीड़ और इसके अलावा देवदार, ये आपकी किसकी, यानी कि आपकी शंकुधारी वन की प्रमुख वृक्ष प्रजाति है। तो यहां पर आपका पच्चीसवें का सही आंसर होगा आपका बी वाला। छब्बीसवां है आपका, स्टेपी घास स्थल पाए जाते हैं दक्षिण अफ्रीका, ऑस्ट्रेलिया और मध्य एशिया। ये देखिए मध्य एशिया में पाए जाते हैं। दक्षिण अफ्रीका वालों को वेल्ड कहते हैं, ऑस्ट्रेलिया वाले जो स्थल हैं उनको डाउन्स कहते हैं। और ये सभी कैसे हैं? ये शीतोष्ण घास के स्थल हैं। सत्ताईसवां प्रश्न है आपका, निम्नलिखित स्तंभों को मिलाकर सही जोड़े बनाइए। सबसे पहला है वालरस। देखिए वालरस के बारे में मैंने बताया था आपको, ये एक ध्रुवीय जानवर है, यानी इसका आएगा तीसरा। ये आपका क्या है? एक ध्रुवीय जानवर है। देवदार का वृक्ष, देवदार का वृक्ष जो होता है ये नरम काष्ठ वाला पेड़ होता है, यानी इसकी लकड़ी नरम होती है। तो यहां पर आपका खाका आएगा पहला वाला। जैतून, जैतून आपका एक सिट्रस का पौधा है, नींबू वंश का सिट्रस का फल है जैतून, तो ये आपका इसका आ जाएगा गा का छठवां।
इसके अलावा आपका अगला है हाथी। तो देखिए हाथी जो है आपका ये उष्णकटिबंधीय पर्णपाती वन का जानवर है। कंपोस्ट की बात कर लेते हैं तो कंपोस्ट ब्राजील के उष्णकटिबंधीय घास स्थल है, तो इसका आ जाएगा आपका सातवां। डाउन्स, डाउन्स आप जानते हैं ऑस्ट्रेलिया का शीतोष्ण घास स्थल है, तो यहां पर इसका आ जाएगा चौथा वाला। तो ये था आपका प्रश्न। तो I hope आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। आप लोग इस वीडियो को लाइक और शेयर करना बिल्कुल मत भूलिए। और देखिए आप लोग परेशान ना हो, बहुत जल्द आपको जो है एथिक्स के वीडियो, साथ ही साथ आपको आर्ट एंड कल्चर के वीडियो भी देखने को मिलेंगे। थोड़ा सा धैर्य रखें, काम चल रहा है, उस पर टीम वर्क कर रही है, क्योंकि उसकी स्लाइडें सब बनानी पड़ रही हैं। कंटेंट आपको किसी एक किताब से नहीं दिया जा रहा है, वहाँ पर दो से तीन किताबों की मदद से वो कंटेंट तैयार किया जा रहा है। तो थोड़ा सा वहाँ पे विलंब होगा, थोड़ा सा टाइम लगेगा, लेकिन कंटेंट जो आपको मिलेगा उससे आपका पूरा का पूरा प्रीलिम्स मेंस कवर हो जाएगा, पूरा रिवाइज भी हो जाएगा। तो I hope आप लोग जुड़े रहेंगे, इस वीडियो को लाइक और शेयर करते रहेंगे। तो चलिए आज के लिए बस इतना ही। Thanks for watching. जय हिंद।